प्रिय भाई और बहनों, आज का शुभ संदेश के लिए आप सभी को हम स्वागत करते हैं।
वचन पूरा हो रहा है, दुल्हा जल्दी आ रहा है। वचन पूरा हो रहा है, दुल्हा जल्दी आ रहा है। आनंद से मगन हो जाए, आता है प्यारा मसीह। आनंद से मगन हो जाए, आता है प्यारा मसीह। कभी फिर जुदा ना होगा, सभी साथ सदा रहेंगे। कभी फिर जुदा ना होगा, सभी साथ सदा रहेंगे। आएगा, आएगा, मेरा यीशु मसीह आएगा। आएगा, आएगा, मेरा यीशु मसीह आएगा।
आज का संदेश प्रभु के दास टीवी Antony Ankleshwar से बांटा जाएगा। प्रार्थना के साथ सुनिए।
जय मसीह की। आज की मनन के लिए यूहन्ना रचित सुसमाचार सत्रह अध्याय की पहले और दूसरे आयत पढ़ने के लिए चाहता हूं। John Gospel chapter 17 verse 1 2। यीशु ने यह बातें कही और अपनी आंखें आकाश की ओर उठाकर कहा, हे पिता, वह घड़ी आ पहुंची है, अपने पुत्र की महिमा कर कि पुत्र भी तेरी महिमा करे, क्योंकि तूने उसको सब प्राणियों पर अधिकार दिया कि जिन्हें तूने उसको दिया है उन सबको वह अनंत जीवन दे। यूहन्ना रचित सुसमाचार सत्रह अध्याय में प्रभु यीशु मसीह का एक बड़ा एक प्रार्थना के बारे में हम दे सकते हैं। प्रभु यीशु मसीह इस प्रार्थना करते हुए समय पर विश्वासी लोगों के लिए पांच बातें देने के लिए प्रभु आए हैं और इस बातों को पिता परमेश्वर का पास में और बता रहा है। तो हम इसमें दे सकते हैं यीशु मसीह संपूर्ण परमेश्वर है, संपूर्ण मनुष्य भी है।
उसका जो मनुष्यत्व में परमेश्वर पिता का साथ में प्रार्थना कर रहा है, अपना महिमा छोड़कर एक देह को रूप धारण करके इस पृथ्वी में आए। हमारे जैसे प्रभु यीशु मसीह और इस पृथ्वी में रहा। एक बातों में प्रभु यीशु मसीह अलग रहते हैं, उसमें पाप नहीं था। लेकिन हम इसमें देख सकते हैं पिता का साथ में हमेशा प्रार्थना का संपर्क जीवन को हम इसमें दे सकते हैं। पुराना नियम में महायाजक साक्ष्य मंडप के अंदर जो प्रार्थना करते हैं, जिस प्रकार प्रभु यीशु मसीह बलिदान करने का पहले, बलिदान होने का पहले यीशु मसीह प्रार्थना कर रहा है सारे जनता के लिए और सारे दुनिया का लोगों के लिए प्रभु यीशु मसीह प्रार्थना किया, साथ साथ में अपने शिष्यों के लिए भी प्रार्थना किया। और जैसे प्रभु इस प्रकार कहा, हे पिता वह घड़ी आ पहुंची है, अपने पुत्र की महिमा कर। प्रभु यीशु मसीह का घड़ी आ पहुंचा है। प्रभु यीशु मसीह क्रूस पर मरने का समय आ गया है। इससे पहले प्रभु यीशु मसीह बहुत बार इस प्रकार कहा, मेरा समय आया नहीं है, मेरा घड़ी आया नहीं है। लेकिन अभी प्रभु कहते हैं, मेरा घड़ी आ पहुंची है। मैं मरने का बाद में पिता परमेश्वर को कहते हैं कि मुझे महिमा में लाओ। जैसे परमेश्वर पिता का भी महिमा हो सकता है, हमें इस प्रकार दे सकते हैं यीशु मसीह और क्रूस पर मरने के बाद में तीसरे दिन जी उठा और उसके बाद में स्वर्ग में चला गया, परमेश्वर की दाहिनी ओर जाकर बैठ गया। महिमा में परमेश्वर पिता ने उसको स्वीकार किया और पिता का भी प्रभु ने और महिमा किया। मनुष्य जात को बचाने के लिए और प्रभु अपने जीवन सूली पर दिया और इसका द्वारा परमेश्वर का भी महिमा होते हैं। सारे मनुष्य जो विश्वास करने वाला है और परमेश्वर पिता को प्रभु यीशु मसीह का द्वारा महिमा रोज करते हैं। हम परमेश्वर को धन्यवाद करेंगे। प्रभु आने का एक उद्देश्य हम तो समझा रहे हैं, वो उद्देश्य हम हम दे सकते हैं। प्रभु में जो विश्वास करते हैं वो सभी लोगों को अनंत जीवन मिले, इसलिए प्रभु यहाँ आए हैं। पांच बातें प्रभु यीशु मसीह देने के लिए आए, उसमें पहली बात है अनंत जीवन। इस अनंत जीवन का बारे में हम समझना चाहिए। अनंत जीवन समझने का पहले अनंत काल का मृत्यु का बारे में भी हम समझना चाहिए।
रोमियों का पत्रिका अध्याय छह का तेईस में आयत में इस प्रकार पढ़ते हैं, क्योंकि पाप की मजदूरी तो मृत्यु है, परंतु परमेश्वर का वरदान हमारे प्रभु यीशु मसीह में अनंत जीवन है। पाप का मृत्यु, जो मजदूरी, जो मृत्यु है, ये बातों को हम दे सकते हैं। आदम हव्वा ने पाप किया, उस समय पर वो लोगों का जीवन में मृत्यु आया है। पहली बात है कि ये लोग आत्मिक रीत से मृत्यु पाया। फिर हम देखते हैं शारीरिक रीत से। आजकल जितने पापी मनुष्य है, मरने का बाद में और आत्मा प्राण अलग होकर परमेश्वर का सानिध्य छोड़कर अनंत काल का नरक में जाता है, वो अनंत काल का मृत्यु नरक है। अनंत जीवन का बारे में भी हम समझना चाहिए। अनंत जीवन जैसा है, हम इस वर्तमान काल में यीशु मसीह से हम स्वीकार कर सकते हैं, प्राप्त कर सकते हैं, लेकिन एक बात है, उसका परिणाम तो हम हमेशा के लिए जीवित रहेगा। यीशु मसीह क्रूस पर मरने का बाद में सजीवन हुआ, मृत्यु को हराया। तो प्रभु यीशु मसीह में विश्वास करने वालों के लिए ये एक आशय की बात है। और मृत्यु का बाद में भी हम प्रभु का साथ में जीवित रहेगा, अनंत काल तक हम जीवित रहेंगे। ये बातों को इधर तो समझाता है। हम पृथ्वी में जिस प्रकार की बातें हम दे सकते हैं, एक मछली, मछली का जन्म और पानी में होता है, वो पानी में जीने के लिए उसका शरीर कटना दिया है। मनुष्य का बारे में भी हम देखते हैं, मनुष्य सुक्का भूमि में उसका जन्म होता है, सुक्का भूमि में उसको जीने के लिए उसका शरीर कटना दिया है। लेकिन एक मेंढक का बारे में हम देखते हैं, वो पानी में और सुक्का भूमि में भी जी सकता है। जैसे एक विश्वासी और इस पृथ्वी में आ उसको जी सकता है और साथ साथ में मृत्यु के बाद में यीशु मसीह को जो ग्रहण करने का कारण से वो अनंत काल तक परमेश्वर का साथ में और जी सकता है। हम यूहन्ना रचित सुसमाचार ग्यारह अध्याय की पच्चीसवीं आयत में इस प्रकार पढ़ते हैं, यीशु ने उससे कहा, पुनरुत्थान और जीवन मैं ही हूँ, जो कोई मुझ पर विश्वास करते हैं वह यदि मर भी जाए तो भी जिएगा। यीशु मसीह कहते हैं कि पुनरुत्थान और जीवन मैं ही हूं। फिर वो कहते हैं और कोई मर भी जाएगा तो, तो भी और प्रभु का साथ में जिएगा। ये है अनंत जीवन का अर्थ, यह हम समझाता है। प्रभु हमको सहायता करे। हम इसमें ये बातों हमको देखा प्रभु यीशु मसीह का प्रार्थना में और विश्वास करने वाला लोगों के लिए अनंत जीवन देने के लिए प्रभु आए। इस जीवन प्राप्त करने के लिए और प्रभु प्रार्थना करते हैं। तो इसमें एक बात हम समझ सकते हैं, यीशु मसीह को हम जाने तो प्रभु को हम आश्रय रखेगा और प्रभु में हम आगे बढ़ेगा, ये अनंत जीवन हमारा होता है। आपका जीवन में प्रभु यीशु मसीह को आप ग्रहण नहीं किया तो यीशु मसीह को ग्रहण करो, इस अनंत जीवन प्राप्त करें। जय मसीह की।